हेलो डियर फ्रेंड्स, मेरा नाम तनवीर अहमद और आप देख रहे हैं Dream Electrical यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम review करने वाले हैं और आपको सिखाने वाले हैं कि इस three in one model crimping tool को यूज़ कैसे करते हैं। फ्रेंड्स, इस CRIMPING TOOL की मदद से हम R J forty five connector, R J eleven connector और आर जे ट्वेल्व connector को यू टी पी या एस टी पी cable लगाकर क्रिम्प कर सकते हैं। और मोस्टली इस टूल का यूज़ हम R J forty five connector के लिए करते हैं, जो हमें I P cameras और इथरनेट पोर्ट में लगाना होता है। और अगर आप भी CCTV camera का काम सीखना चाहते हैं या सीख रहे हैं तो इस टूल को यूज़ करना ज़रूरी, आपको सीखना ही सीखना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इस टूल को अनबॉक्स कर लेते हैं। दोस्तों, ये रहा हमारा CRIMPING TOOL. ये इसके साथ और एक टूल दिया गया है, इसका भी आपको मैं दिखाऊंगा इसको कैसे यूज़ करते हैं। दोस्तों, आप जब भी मगर से cable लाएंगे, एक Cat 6 cable, वो कुछ इस तरह की होगी। पहले आपको connector लगाने के लिए उस वायर की इंसुलेशन को आपको छीलना है। आप चाहे तो इस टूल का भी यूज़ कर सकते हैं जिसके साथ दिया गया है, आप चाहे तो इस टूल का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये निशान है, यू शेप बना हुआ है और एक ब्लेड है। अगर आप यहाँ पर वायर घुसाएंगे, ऐसे cable घुसाएंगे, इसको इसके साथ प्रेस करेंगे, प्रेस नहीं करना, हमें अटैच रखना है केवल उस cable के साथ, इस Cat 6 cable के साथ, और इस टूल को ऐसे राउंड शेप घुमाना है तो इसकी इंसुलेशन कट हो जाएगी, फिर आपको बाहर निकाल सकते हैं। आप इससे भी इंसुलेशन उतार सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। मगर आपको इंसुलेशन उतनी ही उतारनी है जितनी आपको बाद में वायर इसमें डालनी, connector में डालनी है। दोस्तों, ये RJ45 का connector है। हम यहाँ तक इसकी इंसुलेशन को उठाएंगे, इस Cat 6 की cable को। आपको क्या करना है, ऐसे रखना है, इसको ऐसे राउंड घुमाना है, एक दो राउंड देना है, ज़्यादा नहीं। तो आप देख सकते हैं हमारी इंसुलेशन अच्छी तरह से उतर गई है। दोस्तों, ये 4 पेयर की cable है, यानी कि इसमें 8 वायर्स है।
एक पेयर में दो वायर्स होती है।
एक पेयर इसका ये है, blue white blue, green white green, chocolate white chocolate, orange white orange, और बीच में ये इसकी ये दिया है इंसुलेशन जिस पे ये ट्विस्टेड हो, होती है। ये हमको कट करना है। इस टूल में आपको और एक ऑप्शन मिलता है, आप देख सकते हैं ये कटिंग का, आप इससे कट भी लगा सकते हैं कुछ इस तरह से।
दोस्तों अब आपको इन वायर्स को सीधा करना है। जो वायर्स है इनको आपने बिल्कुल सीधा करना है, स्ट्रेट करना है। जो ट्विस्ट की गई है एक दूसरे के साथ, इनको आपने अलग अलग करके सीधा करना है, प्लान करना है। फ्रेंड्स, जो कोडिंग आप केबल के इस तरफ यूज़ करेंगे वही कोडिंग आपको केबल के इस तरफ भी यूज़ करनी है। आप देख सकते हैं, मैं आपको अच्छी तरह से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। जो इस कलर के वायर आप लेफ़्ट साइड में देख रहे हैं वही राइट साइड में देख रहे हैं। कोडिंग सेम होनी चाहिए, तभी आपका CCTV अच्छी तरह से वर्क करेगा और आपका एथरनेट पोर्ट अच्छी तरह से वर्क करेगा। अब इनको ड्रेसिंग कर लेते हैं। अब हम इनको ऐसे ऐसे सीधे रखते हैं। जो कलर हमने सेलेक्ट किया है इस हिसाब से इनको अब अब सीधा रखना है इस तरह से। ध्यान रहे कलर कोडिंग सेम रहनी चाहिए। जो आप इस तरफ कलर कोडिंग रखेंगे, जो वायरस आप इस तरफ रखेंगे वही आपको इस तरफ रखनी है। दोस्तों हमने इसमें कोडिंग भी इस्तेमाल की है जो मोस्टली यूज़ की जाती है, वो मैं आपके बाद में दिखाऊंगा। ये जो Connector है यहाँ तक जाना चाहिए, यानी कि हमें यहाँ तक इन वायर्स को कट लगाना है। दोस्तों कट हम इसी CRIMPING TOOL की मदद से लगाएंगे। ये जो ब्लेड दिख रहे हैं ये इनको आराम के साथ कट लगाएगा।
फ्रेंड्स, इन वायर्स को कट लगाने के बाद आपको इन वायर्स को इस RJ45 connector में डालना है और सीक्वेंस का ख्याल रखना है और इस Cat 6 cable को नीचे से पुश करना है। दोस्तों आपको तब तक पुश करते रहना है जब तक आपको इन वायर्स का जो बीच वाला जो कंडक्टर है, जो तार है, वो ऊपर की तरफ ना दिखे। आप देख सकते हैं ये वायर्स ऊपर की तरफ दिख रही है क्योंकि ये Connector ट्रांसपेरेंट है। इसका मतलब हमारी जो वायर्स है वो अच्छी तरह से फिट हो गई है। अब दोस्तों ये जो इंसुलेशन है ये यहाँ तक अंदर आनी चाहिए, यानी कि ये जो केबल है इसकी इंसुलेशन यहाँ तक अंदर आनी चाहिए ताकि जब हम इसको प्रेस करें इसमें जो ये लॉक लगा है वो CRIMPING TOOL की मदद से क्रिम्प हो जाए। कभी कभार अगर हमारी वायर पर जोर आ जाए तो इस Connector की वायर वायर डिस्कनेक्टेड ना हो जाए। दोस्तों अब बारी आते हैं इसको क्रिम्प करने की। अब मैं आपको दिखाऊंगा क्रिम्प कैसे करते हैं।
दोस्तों ये रहा हमारा CRIMPING TOOL। दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा इस Connector को इस CRIMPING TOOL की मदद से क्रिम्प कैसे करते हैं। दोस्तों ये पार्ट आप जो देख रहे हैं इस CRIMPING TOOL का, इसी की मदद से ये कॉन्टैक्टर्स जो देख रहे हैं आप, ये एट कॉन्टैक्टर्स ये प्रेस होते हैं और हमारी वायर्स के साथ, एट वायर्स के साथ फिट कनेक्ट कनेक्शन बना लेते हैं। अब हम Connector को इस CRIMPING TOOL में डाल देते हैं और इस Connector इस CRIMPING TOOL को प्रेस करते हैं। दोस्तों जैसे ही हमने इस CRIMPING TOOL को प्रेस किया, हमारे जो कॉन्टैक्टर्स है ये पूरे के पूरे अंदर जा चुके हैं और वायर्स के साथ कनेक्ट हो चुके हैं। दोस्तों बिल्कुल इसी तरह आपको दूस, की दूसरी जानिब भी यही कलर कोडिंग यूज़ करके Connector को लगाना है।
केबल।
मैं आपको इस वीडियो में भी अच्छी तरह से दिखाऊंगा, वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा।
फ्रेंड्स, हमारी जो ये केबल है Cat6 cable, इसके दोनों सिरों पर ये RJ45 connector लग चुका है। आप वीडियो में देख सकते हैं जो कलर कोडिंग हमने इस लेफ्ट साइड के Connector में यूज़ की है वही कलर कोडिंग हमने इस राइट साइड के RJ45 connector में यूज़ की है। दोस्तों, अब इसको टेस्ट करने का जो तरीका है उसके लिए एक टूल आता है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। आपको इस तरह से इसको टेस्ट करना है। ये टूल आपको बताएगा कि आपकी जो तमाम वायर्स है वो Connector के साथ जुड़ चुकी है और उनकी स्क्वीकीनेस वो ठीक है, यानी कि उसका जो कलर कोडिंग है वो बिल्कुल ठीक है। उसके लिए आपको ये टूल परचेज करना होगा। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपने अच्छी तरह से देख लिया है कि RJ45 connector को Cat6 cable कैसे लगाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको अभी भी डाउट है इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई अच्छी तरह से मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करना, अगर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। दोस्तों, और एक बात, हमारी और एक चैनल है इसका नाम Dream Guyz है, उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उस चैनल को सब्सक्राइब करना, वो आपकी बहुत बड़ी मेहरबानी होगी। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।